हेलो फ्रेंड्स, एक नई रेसिपी के साथ मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे instant moong dal halva. मूंग दाल हलवे को हम बनाएंगे, ना तो आपको दाल भिगोने की झंझट, ना ही आपको मावे की ज़रूरत और ना ही चाशनी बनाने की ज़रूरत। बहुत ही आसानी के साथ फटाफट से इसे बनाकर तैयार करेंगे। तो आप इस रेसिपी को देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और इसी तरह की टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। Instant moong dal halva बनाने के लिए हम लेंगे एक कप मूंग दाल। ये सूखी दाल है, इसे हम 10 मिनट के लिए गर्म पानी डालकर इस तरह से भिगो देंगे। मैंने मेजरिंग कप का इस्तेमाल किया है, आप घर की किसी एक कटोरी के इस्तेमाल से ये पूरी रेसिपी तैयार कर सकते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं, इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया और इसको हम 10 मिनट के लिए रखेंगे। 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं दाल थोड़ी सी फूल गई है। बस हमें इतनी ही फुलानी है, पूरी तरह से दाल को नहीं फुलाना है। अब एक हम इस तरह से छलनी ले लेंगे और सारा पानी निकाल देंगे। अब दाल को अच्छे पानी से धुल लेते हैं। इस तरह पानी डालते जाएंगे और इसको साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद इसको अब हम थोड़ा सा सुखाएंगे, इसमें पानी नहीं रहना चाहिए। उसके लिए हमें क्या करना है, एक टावल ले लेंगे और टावल में डालकर इसको इस तरह से इसको फैलाकर या तो आप फ़ैन के नीचे रख दें 10-15 मिनट के लिए, या तो इसी तरह टावल में लपेट कर रख देंगे तो टावल इसका सारा पानी ऑब्जर्व कर लेती है और ये ड्राई हो जाती है। इस तरह से रख देंगे, 10 से 15 मिनट के लिए इस तरह से रखेंगे। उसके बाद हम इसे चेक करेंगे, एक बार खोल कर चेक कर लेते हैं। ये देखिए दाल अच्छे से हमारी ड्राई हो चुकी है। अब दाल को हम भूनेंगे, उसके लिए एक कढ़ाई या पैन ले लेंगे। फ्लेम को स्लो टू मीडियम कर देंगे और दाल डालकर हम इसको चलाते हुए भून लेंगे। दाल को हमें पूरी तरह से ड्राई करना है। दाल हल्की हो जाती है और उसकी आवाज़ आने लगती है, तब तक हमें दाल को भूनना है और इतना करने में हमें 7 से 8 मिनट का टाइम लग जाता है। और आप देख सकते हैं दाल का कलर चेंज हो चुका है, ये पूरी तरह ड्राई हो चुकी है। फ्लेम बंद कर देंगे और ठंडा कर लेंगे। दाल पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है। अब इसे ग्राइंड कर लेते हैं। उसके लिए एक सूखा ग्राइंडिंग जार ले लेंगे और उसमें ये दाल डालकर हम इसे ग्राइंड करेंगे। हमें इसे किस तरह का पाउडर बनाना है वो मैं आपको एक बार दिखाऊंगी, एक बार चेक कर लेते हैं। और ये आप देख सकते हैं, ये जिस तरह की सूजी रहती है हमें उसी तरह का पाउडर बनाकर तैयार करना है, हल्का सा दरदरा। ये जो प्रीमिक्स हमने बनाया है आप इसे स्टोर करके 20 से 25 दिन तक एयर टाइट कंटेनर में भर कर रख दें और जब दोबारा हलवा बनाने का मन करे तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अब उसी पैन का हम फिर से इस्तेमाल करेंगे और उसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और एक चम्मच घी डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स को हमें अच्छे से भून लेना है। आप जो ड्राई फ्रूट्स पसंद करते हैं हलवे में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिना ड्राई फ्रूट्स के भी ये हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इस तरह से ड्राई फ्रूट्स फ्राई करने के बाद हम उन्हें निकाल लेंगे और ये मैंने 125 ml घी लिया है। मैं इसे पूरा इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, अभी मैंने आधा घी लिया है। एक चम्मच हम इसमें बेसन डाल देंगे। बेसन का मूंग दाल हलवे में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये हलवाइयों की ट्रिक है। इस तरह से हलवा हम बनाएंगे तो हमारा हलवा भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। अब जो हमारी ग्राइंड की हुई दाल थी उसको डालकर हम भूनेंगे। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं ये अभी सूखा सूखा दिख रहा है। अब इसमें हम जो हमारा घी है उसे हम थोड़ा सा और डाल देते हैं। इस तरह से थोड़ा डाल देंगे, थोड़ा सा घी हम बचाएंगे और इसे चलाते हुए हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। दाल में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगती है और इसका कलर गोल्डन हो जाता है। बस हमें उसी टाइम तक दाल को भून लेना है। दाल हमारी भूनकर तैयार है। अब इसमें हम ये तीन कप दूध लेंगे। ये उसी कप का इस्तेमाल किया है जिस कप से हमने मूंग दाल लिया था। मूंग दाल हमने एक कप लिया था, उसका आधा हमने घी लिया और ये तीन कप दूध लेंगे। रेशियो का ध्यान रखें तभी जो आपका हलवा है वो परफेक्ट बनेगा। अब इसमें 10 से 15 धागे केसर के डाल देंगे। फ्रेंड्स, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरी रेसिपीज़ देखते हैं और आपको पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और दूसरों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और ये देख सकते हैं हमें हलवे को पकाते हुए काफ़ी टाइम हो गया है और ये गाढ़ा होने लगा है। अब इस टाइम पे हम इसमें चीनी डालेंगे। ये मैंने एक कप चीनी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं एक कप चीनी इसमें और डालूंगी। टोटल मैंने दो कप चीनी का इस्तेमाल किया है। चीनी को इस तरह से चलाते हुए हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मूंग दाल हलवा बनाने का बहुत ही आसान तरीका है। इंस्टेंट मूंग दाल हलवा बनकर तैयार हो जाता है। आपको पहले से इसकी प्रिपरेशन की ज़रूरत नहीं है। जब मन करे तब आप इसे बना सकते हैं। अब जो हमारा बचा हुआ घी है उसे हम डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हमें पका कैसे चेक करना है, जब हम इसे घुमाएंगे तो ये चारों तरफ से अच्छे से घूमेगा, ये बिल्कुल भी तले में नहीं लगता है। इसका मतलब ये हमारा हलवा परफेक्ट पककर तैयार है। इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे सर्व कर लेंगे। और ये लीजिए, बिना मावे के इस्तेमाल के, बिना किसी झंझट के हमारा इंस्टेंट मूंग दाल हलवा बनकर तैयार है। आप भी बनाएं और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें। Thank you.